बिसमिल्लाहिर रह्मान रहीम, असलाम इकम स्टूडेंट्स इन इस वीडियो लेक्शर, वी विल लेर्न चेटर वन प्रॉब्लम सॉल्विंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग के स्टेप्स यह हमने इस वीडियो लेक्टर में पढ़ना है तो आई चली स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले तो प्रॉब्लम सॉल्विंग क्या है हमें डेली लाइफ में डिफरेंट टाइपस अफ प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है या डेली लाइफ में डिफरेंट टाइपस अफ प्रॉब्लम अराइज करती है मतलब आती रहती है हमारी रोजमारा जिंदगी में मुख्लिफ किसम की प्राब्लम्स उनको सॉट आउट करने के लिए या उन प्राब्लम्स के सॉलूशन को अचीव करने के लिए हमें एक सिस्टेमेटिक वे को एडॉप्ट करना पड़ता है और हम एक systematic way को एक organized way को adopt करते हैं उनको solve करने के लिए इसी तरह से computers में भी हमारे पास various types of problems arise करती है और उनके solution के लिए हम एक proper organized way को follow करते हैं ठीक है वो organized way क्या होगा हम इसके आगे further steps में पढ़ेंगे ठीक है तो किसी भी problem को solve करने के लिए एक जो organized way को follow किया जाता है उसको हम problem solving कहते हैं ठीक है आगे next slide पे आते हैं इसके steps तो सबसे पहला step है जो problem किसी भी problem के solution की तरफ हम बढ़ते हैं सबसे जो पहला step आता है वो है defining a problem ठीक है तो सबसे पहले तो आपके पास जो problem statement है ना वो properly defined होनी चाहिए कि एक बंदा problem statement पढ़े तो उसे idea हो जाए मतलब properly समझ आ रहा हो उसको पढ़के उसको ऐसा ना हो कि उसमें किसी किसम का कोई error हो problem statement में जैसे कि इसका पहला point है कि there should be no ambiguities in a problem statement कि किसी भी problem statement में आपके पास किसी भी किसम की ambiguity नहीं होनी चाहिए ambiguity का मतलब है उसमें किसी भी किसम का error नहीं होना चाहिए second point है कि उसमें जो conditions है वो clearly specified हो ठीक है मतलब कि आपके पास overall इस problem statement को आप पढ़ें तो आपको accurately समझ आ जाए है कि what the problem statement is about मतलब हमने कैसे इस को sort out करना है क्या requirement है problem की क्या पूछा जा रहा है exactly मतलब कि जैसे कि आपके पास कोई question है उसको पढ़के फॉरण आपको समझ आ जाए yeah question basically क्या पूछा जा रहा है question में ठीक है तो वो basically हम first step पे देखते हैं कि हम properly define करते है प्रॉब्लम को ठीक है let's say आपको एक मैं real life example दूँँ आप doctor के पास जाते हैं और आपको कोई बिमारी है आपको कोई disease है आप doctor के पास जाते हैं तो doctor को suddenly पता नहीं चल जाएगा कि आपको that from what disease or what condition are you suffering ठीक है वो आप से थोड़ी questioning करेगा सबसे पहले तो थोड़ा प्रॉब्लम की कि सबसे पहले वो background knowledge gain करेगा कि कितने टाइम से आप ये problem feel कर रहे हैं या कितने टाइम से आप unwell feel कर रहे हैं symptoms के बारे में कुछ पूछेगा फिर कुछ वो guesses अपने इस्तमाल करेगा कि आपको क्या ये problem भी feel हो रही है कि आपको ये problem भी feel हो रही है फिर आपके पास finally अगर उसके नहीं समझाएगा तो वो picture draw करेगा in some cases if an x-ray is required और etc वो मतलब इस तरह से एक picture draw करके चक करेगा या कोई tests वो आपको recommend करेगा करवाने के लिए ठीक है तो ये basically आपके पास strategies है कि if a problem is not well defined तो हम किन strategies को adopt करेंगे उसको define करने के लिए ठीक है तो आगे further देखते हैं जैसे जो third इसकी face थी draw picture जैसे एक problem है उसको picture की form में represent किया गया है ठीक है तो आप सारे भी इस picture को देखें and I hope के आप इसको easily solve कर लेंगे बस थोड़ी सी critical thinking required है इसमें इसको देखें and tell me in the comment section that what is the answer of this ठीक है and there is a very famous saying by Albert Einstein Albert Einstein once said that if I were given one hour to save the planet I would spend 59 minutes defining the problem and one minute resolving it Albert Einstein कहते हैं कि अगर मुझे एक गंटा दिया जाए planet को पूरे planet को बचाने के लिए तो मैं 59 minutes thinking करूंगा मैं मतलब सोचूंगा उस problem को exactly मैं define करूंगा कि how am I going to save the planet और एक minute में मैं उसको save कर लूँगा planet को ठीक है उसको मैं बचा लूँगा तो यह इस तरह से मतलब इसका मतलब है इस quote का यह मतलब है कि हमें critical thinking जादा करनी है हमें सोचना जादा है मतलब हमें फॉरण से steps नहीं ले लेने कि कैसे हमने problem को solve करना है हमें अच्छे तरीके से सोचना है पहले उसको कि कैसे उसका solution हम एक बहतर solution की तरफ जाएंगे then हमने उस पे practical working करनी है ठीक है और वैसे भी as we all know that a picture is worth than a thousand words और picture speak louder than words ठीक है तो इस वज़ा से जब problem clearly defined now तो हम उसको picture की form में represent करके देखते हैं या picture की form में हम उसको analyze करते हैं तो भी वो थोड़ा सा हमें समझने में जादा असानी होती है ठीक है this was all about defining a problem the first step of problem solving next step है जो problem solving का वो है basically understanding a problem ठीक है तो understanding a problem है जो basically वो include करती है identification of five w's मतलब इस में हम further reasoning करेंगे के what the problem is who is going to solve the problem ठीक है why there is a need to solve that particular problem and when we are going to solve that problem and where we are going to solve this problem is it clear ये basically five w's थे जिनकी हम identification करते हैं this means that हम problem को analyze करते हैं from every angle ठीक है from every possibility हम problem को analyze करते हैं these are the basic elements which lead towards the solution of a given problem this was all about the second phase this is also called problem analysis problem analysis भी कहते हैं इस फेस को understanding का problem को and next phase है या next step है जो आपके पास problem solving का वो है planning का solution this is basically the third step and in this step we use some strategies to plan a solution the first strategy is divide and conquer basically अगर एक बड़ी problem को solve करना मुश्किल है तो हम उसको split कर देते हैं दो पार्ट्स में उनको हम further split करते हैं if required है then हम उसको solve करते हैं ठीक है and अगर हमें फिर at the end वापस उनको हम combine करके और final solution देते हैं यह इस वज़ा से किया जाता है क्योंके एक बड़ी problem को as a whole solve करना अगर मुश्किल है तो उसको छोटे सब parts में divide कर दिया जाता है और इसकी वज़ा से हमें solution effective एक solution मिलता है और एक efficient solution हम find out कर सकते हैं with the help of this strategy next strategy है guess check and improve कि आप एक solution guess करते हैं आप उसको test करते हैं उसको check करते हैं solution को either it is correct or not आप उस solution की validity को check करते हैं और अगर उसमें किसी किसम का कोई भी flaw आपको नज़र आता है तो आप उस law को remove करते हैं उसमें आप improvement करने की कोशिश करते हैं यह second strategy है solution को plan करते वकत third strategy है prototype जैसे के पहले भी आपको मैंने बताया last slides में कि आपके पास picture से आपको जादा clearly समझ आएगा तो आप उसको draw करके देखते है solution को कि overall यह ऐसा लगेगा या final solution के एक components होंगे आप एक rough सी picture उसकी draw करके देखते है last one is act it out यह basically एक checklist होती है कि आपने एक checklist बनाई आपने जैसे let's say you went to a grocery store for buying some groceries और आप महां पे एक checklist बना लेते हैं और मैंने यह भी buy कर लिया यह भी buy कर लिया यह भी buy कर लिया है और एक मतलब sequence में आप फिर उसके solution की तरफ जाते है ठीक है this was all about the third step now moving on towards the fourth step that is candid solutions ठीक है fourth step आपके पास है कि हम candid solutions को देखते हैं कि वो क्या होते है candid solution basically the word candidate refers to something spontaneous and unplanned candidate का मतलब है कोई भी spontaneous चीज़ या कोई भी unplanned चीज़ for example अगर आपको कहा जाए कि आपने number of students find करने अपने school में जो कि cricket खेलते हैं तो आप कैसे estimate करेंगे you will estimate by finding cricket players in your class आप अपनी class में जो बच्चे cricket खेलते हैं उनको find out करेंगे and then you will multiply it by the total number of classes in your school इस तरह से आप इसको identify कर सकते हैं ठीक है तो एक अपनी class में आप identify करेंगे let's say आपकी class में 15 students engine में से 5 students cricket खेलते हैं और total number of classes school में 10 है तो you will multiply 5 with the total number of classes the answer will be 5 into 10 50 this is not the accurate or exact answer but it is somewhat correct or somewhat near towards the correct answer मतलब आपके पास यह जो correct answer है उसके quite near या approximate आप कह सकते हैं कि उसके करीब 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 कई कोई figure होगा ठीक है तो यह था आपके पास candidate solution कि यह unplanned होते हैं आप बस sudden से जो solution दे देते हैं critical thinking से वो candidate solution है ठीक है जैसे अकसर हम कहते हैं let's take a candidate selfie ठीक है तो candidate selfie basically कि आपने किसी को directions नहीं दी यार मैं selfie लेने लगा हूँ आप बस suddenly plan किया आपने और आपने click कर लिया whatever everyone was doing आपने just उसको click कर लिया उस moment को आपने click कर लिया वो candidate selfie है इस तरह से मतलब sudden आपने जिसको click किया इस तरह से जो solution suddenly दे दिया जाता है वो unplanned होता है planning होता वो candidate solution है clear last जो आपके पास है वो है selecting the best solution obviously जब आप problem को solve करेंगे तो आपके पास number of solutions आएंगे उन number of solutions को आपने उन में से कौन सा select करना है solution यह हम इस step पे देखते हैं तो वही solution basically select किया जाता है that will take less time और जो सबसे कम storage लेगा memory में उसको obviously select किया जाएगा इस पे भी certain parameters हैं उनके according evaluate किया जाएगा कि कौन सा solution सबसे best है जिसकी performance सबसे अच्छी होगी जिस solution की overall मतलब हम easy होगा जिसको reach करना जिस solution को within minimum time ठीक है and it will obviously take minimum cost this means कि it should be cost effective मतलब कम से कम cost उस पे आपकी आए overall मतलब feasibility study आप उसकी करेंगे feasibility का मतलब होता है कि overall आप उसके cost analysis करेंगे कि कितनी cost आएगी कितना time लगेगा आपको कितनी workforce चाहिए होगी इसके लिए इन सारी चीजों को evaluate करके हम एक solution को select करते हैं जो के best solution होगा clear this was all about the problem solving steps and we also studied problem solving the definition of problem solving if you are having any questions you can ask me in the comment section thank you so much for watching this video and please do like this video share it with your friends and do subscribe